नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में। आज का हमारा टॉपिक है send IndiaMart leads to other application using API by Pabbly. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा अमेजिंग automation बना सकते हैं कि जब भी कोई न्यू लीड रिसीव्ड होगी IndiaMart पे तो आप ऑटोमेटिकली वो लीड का डेटा सेंड कर सकते हैं किसी अनदर एप्लीकेशन में API by Pabbly की मदद से। जी हाँ, पॉसिबल है, आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग automation सॉफ्टवेयर है। तो इधर पर आपको क्या करना है, इधर पर आपको कुछ इस तरीके का automation बनाना है। अब Pabbly Connect में हम यूज करते हैं ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको लेना है IndiaMart, एक्शन स्टेप में आपको लेना है API by Pabbly और पूरा प्रोसेस ईजिली हो जाएगा। दोस्तों मजे की बात यह है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा automation बना सकते हैं। तो क्या आप भी ये पूरा प्रोसेस step by step सीखना चाहते हैं? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस step by step. सबसे पहले आपको यहाँ पर IndiaMart का अकाउंट लॉगिन कर लेना है आपके ब्राउज़र में और पर्टिकुलर एप्लीकेशन का अकाउंट भी लॉगिन कर लेना है जिसमें आप डेटा सेंड करना चाहते हैं लीड का। ठीक है, तो इधर पर मैं एग्जांपल ले रहा हूँ मेलर लाइट का। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं पर्टिकुलर लीड को एज अ सब्सक्राइबर क्रिएट करना चाहता हूँ मेलर लाइट में, और जो डेटा मैं सेंड करूँगा लीड का वो डेटा मैं सेंड करूँगा API by Pabbly की मदद से। ठीक है, ये हमारा कंप्लीट ऑब्जेक्टिव है। तो इधर पर मैं आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों ये है Pabbly Connect का लैंडिंग पेज, आप भी इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग automation टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ, इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ, और आप आ जाएंगे दोस्तों Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पे क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पर मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ IndiaMart automation. ओके, उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं automation फॉर IndiaMart वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे automation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है when this happen, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी automation में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में सबसे पहले आपको यहाँ पर चूज़ करना है IndiaMart, क्योंकि हमको IndiaMart का कनेक्शन बिल्ड करना है Pabbly Connect के साथ। उसके बाद trigger इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है।
न्यू लीड्स और फिर आपको क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो इधर पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे, जो बोल रहा है कनेक्ट IndiaMart अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पर जो IndiaMart का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम ऐड न्यू कनेक्शन के साथ जाएंगे तो आपको इधर पर डालना है सी आर एम की, और ये सी आर एम की आपको कहाँ से मिलेगी, तो इसके लिए आपको यहाँ पर IndiaMart के अकाउंट पर आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर, फिर आपको क्लिक करना है अकाउंट सेटिंग्स पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं C R M A P I यहाँ पे शो हो रही है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर करंट API की यहाँ पर शो हो रही है जो मैंने ऑलरेडी जनरेट करके रखी है। इन केस आपने API की जनरेट नहीं करी है तो आप जनरेट की की मदद से इधर से API की जनरेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस API की को मैं यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और सिंपली यहाँ पर CRM की में इसको कर देते हैं पेस्ट। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेव वाली बटन पे। अब राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं 24 आवर्स शो हो रहा है, मतलब ये एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है, मतलब 24 घंटे में जो भी न्यू लीड जनरेट हुई होगी उसका रेस्पॉन्स हमको कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे और आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर हमको सब्जेक्ट लाइन शो हो रही है requirement for one K V commercial on grid solar power system. यहाँ पर हमको यूनिक क्वेरी आईडी शो हो रही है। उसके बाद हमको इधर पर स्टेट शो हो रहा है मध्य प्रदेश और इधर पर हमको लीड की डिटेल्स मिल गई है, जैसे कि सेंडर नेम यहाँ पर शो हो रहा है demo user, sender mobile number यहाँ पर शो हो रहा है, ईमेल आईडी यहाँ पर मिल गई demo at the rate Pabbly dot com और इधर पर हमको अदर डिटेल्स शो हो रही है, जैसे कि सिटी यहाँ पर शो रहा है भोपाल, सेंडर एड्रेस यहाँ पर शो रहा है। और उसके बाद आप इधर पर अदर डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि प्रोडक्ट नेम और क्वेरी मैसेज यहाँ पर शो रहा है we want to get grid solar power system for our on site office quantity ten piece. तो दोस्तों हमने हमारे automation की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने IndiaMart में जो न्यू लीड जनरेट हुई उसका रेस्पॉन्स हमने कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि हमको इस पर्टिकुलर लीड का डेटा सेंड करना है किसी भी अनदर एप्लीकेशन में API by Pabbly की मदद से। तो इधर पर मेरे यूज़ केस में मैं एग्जांपल ले रहा हूँ मेलर लाइट का। इधर पर हम मेलर लाइट को integrate करेंगे API by Pabbly की मदद से, मतलब Pabbly Connect के साथ हम integration बनाएंगे मेलर लाइट का API by Pabbly की मदद से, जो कि एक ब्रिज की तरह काम करेगा यहाँ पर। और इधर पर हम मेलर लाइट में इस पर्टिकुलर लीड को एज अ सब्सक्राइबर ऐड करना चाहते हैं, ठीक है। ये मेरा इधर पर मैंने यूज़ केस ले लिया है। तो इधर पर हम एक्शन स्टेप में आएंगे, चूज ऐप में इधर पर आपको चूज करना है API by Pabbly, okay. और एक्शन इवेंट आपको इधर पर चूज करना है execute API request such as get, post, put, patch and delete, ठीक है। तो इधर पर क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे fields, action event method, API endpoint URL, payload type, authentication, ठीक है। तो इधर पर हम क्या करना चाहते हैं, इधर पर हम पोस्ट करना चाहते हैं, ठीक है। Send data to be processed by the API request. हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हमको डेटा सेंड करना है, तो इधर पर मैं पोस्ट चूज कर लूंगा। उसके बाद हमको इधर पर API endpoint URL देना है। तो इधर पर हमको API endpoint URL कहाँ से मिलेगा, तो enter the API endpoint URL।
For the API request you can add query parameters here. तो इधर पर लर्न मोर पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको इधर पर बाकी की इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, ठीक है, क्वेरी पैरामीटर्स के बारे में। इधर पर मैं आपको ले चलता हूँ सीधे मेलर लाइट पे और यहाँ पर हम चलते हैं सब्सक्राइबर्स पे, फिर इधर पर हम चलते हैं क्रिएट अपसर्ट सब्सक्राइबर पे। तो ये हमको यहाँ पर जो यूआरएल शो हो रहा है ये हमारा पोस्ट यूआरएल है, इसको इधर से कॉपी कर लेते हैं और सिंपली यहाँ पर हम एंड पॉइंट यूआरएल में इसको कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर यूआरएल ऐड करना है और उसके बाद हमको इधर पर पेलोड टाइप चूज़ करना है, तो यहाँ पर मैं जेसन रख रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद इधर पर authentication में हम चूज़ कर लेंगे बेयरर टोकन और फिर हमको इधर पर टोकन देना है, ठीक है। तो टोकन इधर पर हम कैसे जनरेट करेंगे, यहाँ पर आपको ले चलता हूँ मेलर लाइट पे। इधर पर आपको जाना है इंटीग्रेशंस पे और फिर आपको इधर पर देखिएगा API, तो इधर पर आपको यूज़ पे क्लिक करना है। तो आप इधर पर देख सकते हैं वेरियस टोकन्स हमको यहाँ पर शो हो रहे हैं। इधर पर मैं जनरेट न्यू टोकन पे क्लिक करता हूँ और फिर आपको इधर पर आपके टोकन को कोई नाम देना है। तो लेट्स से यहाँ पर मैं नाम देता हूँ मेरे टोकन को new token, okay. Create token पे क्लिक करते हैं तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर API टोकन मिल गया। इसको मैं इधर से कर लेता हूँ कॉपी और सिंपली यहाँ पर हम Pabbly Connect में टोकन वाली फील्ड में इसको कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपको इधर पर टोकन देना है। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं ऐड हेडर्स सेट पैरामीटर्स, ठीक है। तो इधर पर मैं क्लिक करता हूँ सेट पैरामीटर्स पे और इधर पर हम पैरामीटर्स ऐड कर सकते हैं। तो इधर पर आपको ले चलता हूँ मेलर लाइट पे और यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरियस पैरामीटर्स हैं, मतलब क्या पैरामीटर्स के बेसिस पे आप डेटा सेंड करना चाहते हैं। तो इधर पर आप देख सकते हैं ईमेल, फील्ड्स, ग्रुप, स्टेटस। यहाँ पर हम दो पैरामीटर्स ले लेते हैं, ईमेल और स्टेटस, ठीक है, क्योंकि हम इधर पर सब्सक्राइबर क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं लेबल डालता हूँ ईमेल और इधर वैल्यू में यहाँ पर मैं डेटा मैप करूँगा प्रीवियस स्टेप से, मतलब जो ईमेल एड्रेस है पर्टिकुलर लीड का वो हम इधर पर मैप करेंगे प्रीवियस स्टेप से। इधर पर हम मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर हमको मैनुअली टाइप नहीं करना है क्योंकि मैपिंग यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो हो रहा है। तो ये आप देख सकते हैं ईमेल आईडी शो हो रही है, सेंडर ईमेल, ये हमने इधर पर मैप कर दिया, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपको डेटा मैप करना है। तो ये जो मैंने स्टेप परफॉर्म करी इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से ही आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपका वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू लीड का रेस्पॉन्स आपको रिसीव होगा प्रीवियस स्टेप में, वो रेस्पॉन्स ऑटोमेटिकली इस रेस्पॉन्स की जगह जाएगा, ये वैल्यू चेंज हो जाएगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। इसलिए हम इधर पर डेटा मैप करते हैं जिसकी मदद से ऑटोमेटिकली ये वैल्यू चेंज होती जाए जब भी हमारा वर्कफ्लो रन हो, ठीक है। उसके बाद हमको इधर पर एक और पैरामीटर ऐड करना है, तो यहाँ पर मैं ऐड वाली बटन पे क्लिक करता हूँ और इधर लेबल में मैं डालता हूँ स्टेटस, क्योंकि इधर पर आप देख सकते हैं एक और हमारे पास पैरामीटर है यहाँ पर स्टेटस, तो इधर पर मैं डाल देता हूँ स्टेटस, ओके। और फिर हमको इधर पर वैल्यू देना है, तो यहाँ पर हम वैल्यू क्या रख सकते हैं आप इधर पर देख सकते हैं, can be one of the following active, unsubscribe, unconfirmed, bounce, junk. तो हमारा जो सब्सक्राइबर है वो एक्टिव है, तो इधर से एक्टिव कॉपी करते हैं और सिंपली यहाँ पर कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप पैरामीटर्स ऐड कर सकते हैं इधर पर और फिर इधर पर आपको क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे।
तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर डेटा ईमेल शो रहा है, demo at the rate Pabbly dot com status है एक्टिव, ठीक है, जो हमने इधर पर पैरामीटर सेट करें। तो जब आपको कुछ इस तरीके का रिस्पॉन्स रिसीव होगा, मतलब आपका automation सक्सेसफुली वर्क कर रहा है और आपने पर्टिकुलर एप्लीकेशन में डेटा सेंड कर दिया है API by Pabbly की मदद से, ठीक है। इधर पर डेटा ईमेल शो रहा है, data status, data source manual है और यहाँ पर आप कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि फील्ड नेम में डेमो यूजर शो रहा है, ठीक है, पर्टिकुलर सब्सक्राइबर का नेम आ गया है। इधर पर मोबाइल नंबर शो हो रहा है, इधर पर स्टेट शो हो रहा है मध्य प्रदेश, ठीक है। तो लीड की जो डिटेल्स हैं, ऐसी किसी डिटेल्स यहाँ पे हमको शो हो रही हैं, ठीक है। तो आइए चेक करते हैं मेलर लाइट में कि ये particular lead as a subscriber create हुई है नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ मेलर लाइट पे और इधर पर हम चलते हैं सब्सक्राइबर्स वाले सेक्शन पे। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं एक सब्सक्राइबर ऐड हो गया है यहाँ पर demo at the rate Pabblytues dot com email I D यहाँ पर शो रही है। पहले इधर पर वन सब्सक्राइबर शो रहा था, अब इधर पर टू सब्सक्राइबर शो रहा है, मतलब वो particular lead as a subscriber create हो गई मेलर लाइट में, ठीक है। इसको मैं ओपन करता हूँ और आप इधर पर देख सकते हैं अदर डिटेल्स सब्सक्राइबर की, जैसे कि इधर पर सिटी में भोपाल शो रहा है, फ़ोन नंबर शो रहा है, नेम यहाँ पर शो रहा है demo user, email ID show रही है demo at the rate Pabblytues dot com. तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप API by Pabbly की मदद से डेटा सेंड कर सकते हैं पर्टिकुलर एप्लीकेशन में और ऑटोमेटिकली आप पर्टिकुलर IndiaMart लीड को एज अ सब्सक्राइबर क्रिएट कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन में, या जो भी आपका ऑब्जेक्टिव है, मतलब आपको कॉन्टैक्ट क्रिएट करना है या लीड का डेटा सेंड करना है, तो आप कुछ इस तरीके से API by Pabbly की मदद से ये चीज़ कर सकते हैं। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस automation में ट्रिगर में हमने लिया IndiaMart, trigger इवेंट हमने लिया न्यू लीड्स, एक्शन स्टेप में हमने लिया API by Pabbly, action event हमने लिया पोस्ट, जिसकी मदद से हमने डेटा सेंड कर दिया लीड का। मैंने एग्जांपल लिया यहाँ पर मेलर लाइट, आप आपके अकॉर्डिंग इधर पर कोई सी भी अनदर एप्लीकेशन में API by Pabbly की मदद से डेटा सेंड कर सकते हैं IndiaMart लीड का, ठीक है। दोस्तों इधर पर लिखा है 24 आवर्स, मतलब ये एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है, मतलब हर 24 घंटे में Pabbly Connect चेक करेगा कोई न्यू लीड जनरेट हुई है IndiaMart में या नहीं। इन केस न्यू लीड हुई है तो ऑटोमेटिकली वो लीड का डेटा सेंड हो जाएगा किसी भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन में जिसको आप integrate कर रहे हैं API by Pabbly की मदद से। दोस्तों अगर आप ये टाइम रिड्यूस करवाना चाहते हैं तो आप हमको फोरम पे मेल कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग। और अगर आप भी इस वर्कफ्लो को टेस्ट करना चाहते हैं या इस वर्कफ्लो पे काम करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी अमेजिंग automation बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्वेरी है या फिर कोई डाउट है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।